हेलो एवरीबॉडी, हम आपका लेसन पढ़ रहे थे इंग्लिश मीडियम का lesson 1 don't quit. हमने फिगर ऑफ स्पीच क्या होती है वो देख लिया था। अभी हमें पोएम को रीड करना है और उसका मतलब समझना है, तो हम स्टार्ट करते हैं। When things go wrong as they sometime will, क्या बोला है कि व्हेन थिंग्स गो रॉन्ग, हो सकता है चीज़ें बिगड़ जाएँ, ठीक है, चीज़ें जैसा आप चाह रहे हैं वैसा ना जाए, एज ए समटाइम विल, ऐसा होगा, ठीक है। हमारी लाइफ कभी भी कोई एग्जैक्ट वैसी की वैसी नहीं चलती है, ठीक है। प्रॉब्लम्स आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, कुछ आ, कुछ पार्ट्स हैप्पी होते हैं, कुछ पार्ट्स सैड होते हैं, डिफरेंट फेज़ होता है हमारी लाइफ का, ठीक है। कभी बहुत अच्छा टाइम होता है, कभी मीडियोकर वाला टाइम होता है, कभी बहुत ज़्यादा बैड समय चल रहा होता है, कभी बहुत ज़्यादा बेस्ट समय भी चलता है, ठीक है। तो अभी क्या बोला है कि जब ऐसा समय आए जब थिंग्स गो रॉन्ग, ठीक है, जैसा आप चाह रहे हैं वैसी चीज़ें नहीं जा रही हैं, एज दे समटाइम्स विल, ऐसा होता है। When the road you trudging seems all uphill, इसका मतलब है जिस रोड पर आप चल रहे हैं, मतलब जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हैं, जिस दिशा में आप जा रहे हैं, ट्रजिंग, ट्रजिंग का मतलब होता है, ग्लोसरी में आपको पीछे दे रखा है, ट्रजिंग का मतलब होता है कि धीरे धीरे चलना, ठीक है, पैर घसीट घसीट के चलना, धीरे धीरे चलना। तो ट्रजिंग सीम्स ऑल अपहिल, कि जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं आप, जिस रोड पर आप धीरे धीमे धीमे चल रहे हैं, मतलब आपकी प्रॉब्लम्स को तरफ जा रहे हैं, आप जिस भी डायरेक्शन में जा रहे हैं आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है, आपकी प्रॉब्लम्स की तरफ आप धीमे धीमे बढ़ रहे हैं, लेकिन वो आपको कैसी लग रही है, सीम्स ऑल अपहिल, मतलब वो आपको अपहिल लग रही है। जैसे आ, हम कभी भी माउंटेन्स पर चढ़ते हैं, आप कभी भी कहीं चढ़ाई कर रहे हैं, क्लाइंबिंग ऑन द माउंटेन, तो आपको ऐसा लगता है आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है, आप बहुत धीरे धीरे चलते हैं क्योंकि बहुत डिफ़िकल्ट होता है उस पर चढ़ना, माउंटेन्स पर चढ़ना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, उतरना बहुत आसान होता है लेकिन चढ़ना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, हमें बहुत पावर लगानी पड़ती है। तो यहाँ पर मतलब क्या बोला है कि जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हैं आपको ऐसा लग रहा है जिस आप आपकी प्रॉब्लम की तरफ बढ़ रहे हैं, धीमे धीमे बढ़ रहे हैं, लेकिन वो आपको कैसी लग रही है, डिफ़िकल्ट लग रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका यूज़ हुआ है मेटाफर, ठीक है। मेटाफर हमने देखा था क्या होता है, तो यहाँ पर आपका फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुआ है मेटाफर, ठीक है। ट्रजिंग सीम्स ऑल अपहिल, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, यहाँ पर आपका यूज़ हुआ है फिगर ऑफ स्पीच मेटाफर, आप लिख सकते हैं यहाँ पर। मतलब जिस दिशा दिशा में आप चल रहे हो, जिस रोड पर आपको चल आप चल रहे हो, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लग रही है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है। When the funds are low and the debts are high, इसका मतलब है when the funds are low and the debts are high, यहाँ पर आपका यूज़ हुआ है पर्सोनिफिकेशन, ठीक है। हम एक चीज़ ह्यूमन एट्रीब्यूट दे रहे हैं चीज़ों को, ठीक है। तो फंड्स आर लो पर आप अंडरलाइन कर लीजिए, यहाँ पर हुआ यूज़ पर्सोनिफिकेशन।
तो when the funds are low मतलब जब आपके पास कम पैसे हैं, ठीक है, फंड्स मतलब मनी, आपके पास सेविंग्स कम है, आपके पास पैसे कम है, when the funds are low and the debts are high. Debts का मतलब है कि आपके पास पैसे कम है, लेकिन डेब्ट्स का मतलब होता है कि आप कर्जा, ठीक है, आपने जो कर्ज़ ले रखा है, आपने जो पैसे उधार ले रखे हैं वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कर्ज़ आपका बहुत ज़्यादा है पर आपके पास उतने पैसे नहीं हैं चुकाने के लिए। तो when the funds are low and the debts are high मतलब आप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हो, आप बहुत ज़्यादा मनी शॉर्टेज से गुजर रहे हो। And you want to smile but you have to sigh, इसका मतलब है आप हंसना चाह रहे हो, ठीक है, आप हंसना चाहते हो, आप खुश होना चाहते हो, but you have to sigh, लेकिन आपको क्या करना पड़ रहा है, साई करना पड़ रहा है। साई का मतलब होता है सौरो, ठीक है, एक्सट्रीम ग्रीफ। हम जब बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं तो हम मोस्टली एक डीप ब्रेथ लेते हैं, ठीक है, एक लंबी सांस भरते हैं। जब हम बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं तो हम लंबी सांस भरते हैं, उसको हम बोलते हैं साई, ठीक है। तो आप करना क्या चाह रहे हो, आप तो हंसना चाह रहे हो, खुश रहना चाह रहे हो, बट आप क्या हो अभी, आप दुखी हो, ठीक है, आप लंबी लंबी साँसें भर रहे हो, डीप ब्रेथ ले रहे हो, क्योंकि आप अभी बहुत ज़्यादा दुखी हो, आपको साई करना पड़ रहा है, लेकिन आप क्या करना चाह रहे हो, स्माइल करना चाह रहे हो। When care is pressing you down a bit, इसका मतलब है कि आप काम कर रहे, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, आप, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है काम का, बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में हडल्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं। आ, फिर लाइक नेक्स्ट लाइन में क्या बोला है, rest you must but don't you quit. तो ऐसी सिचुएशन में आप रेस्ट कर सकते हो बट क्विट मत करना, ठीक है, रुकना मत, उस चीज़ को आधे से ही मत छोड़ देना, ठीक है। कि जब ऐसी सिचुएशन आप फेस करो, जब आप, आप जैसा चाह रहे हो वैसी चीज़ें जा ही नहीं रही हैं, आप फंड्स की कमी है, पैसे नहीं है, कर्जा बहुत ज़्यादा है, जिस भी दिशा में आप बढ़ रहे हो आपको लग रहा है कि वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, आप हंसना चाह रहे हो लेकिन आपको साई करना पड़ रहा है, आप बहुत दुखी हो, आप, आपका काम का आपके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो इसका मतलब क्या है कि इस सिचुएशन में आप रेस्ट ज़रूर कर सकते हो, थोड़ी देर रुक जाओ, रेस्ट कर लो, लेकिन क्विट मत करो, ठीक है, छोड़ो मत उस चीज़ को, डोंट क्विट। तो ये था आपका पूरा फर्स्ट स्टेंजा। यहाँ पर दो जगह आपका figure of speech use use हुआ है। सेकेंड लाइन में हुआ है मेटाफर और थर्ड लाइन में आपका हुआ है पर्सोनिफिकेशन। अब आपका सेकेंड स्टेंजा हम पढ़ते हैं, life is queer with its twist and turns. कि लाइफ के बारे में क्या बोला है, लाइफ is queer. Queer का मतलब होता है स्ट्रेंज, ठीक है, हमारी लाइफ बहुत अजीब है। With its twist and turns, कि बहुत ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स है हमारी लाइफ में, बहुत ज़्यादा अजीब अजीब रास्ते हैं, कभी भी कहीं पर भी हम पहुंच जाते हैं, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है, कहीं पर भी हम कभी भी पहुंच जाते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड होती है हमारी लाइफ, कभी भी कुछ भी हो जाता है, ठीक है। लाइफ हमें कभी भी चौंका देती है उसके ट्विस्ट एंड टर्न से।
As every one of us sometimes learns यहाँ पर क्या बोला है कि as every one of us sometime learns तो जो लाइफ जो इतनी अजीब है, इतने ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ हमारी जो लाइफ है, हम इसे सीखते हैं। ठीक है? हम इसे क्या करते हैं? सीखते हैं। जितनी भी डिफ़िकल्ट सिचुएशंस आती हैं हमारी लाइफ में, हम जितनी भी प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं, जितने भी इश्यूज़ फेस करते हैं, हम उससे क्या करते हैं? हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और सॉल्व जब करते हैं तब हम क्या गेन करते हैं? एक्सपीरियंस गेन करते हैं, ठीक है? हम उससे कुछ सीखते हैं, हमें एक्सपीरियंस आता है। जितनी प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ में आती है, हम सबसे एक्सपीरियंस लेते जाते हैं, हमें अनुभव होता जाता है और हम बहुत ज़्यादा अनुभवी बनते जाते हैं, हम लर्न करते जाते हैं। And may a failure turns about अब नेक्स्ट लाइन में क्या बोला है कि हो सकता है कि आप उससे सीखो और या हो, हो सकता है कि आप उससे फेल हो जाओ हार जाओ। Sometimes you lose sometimes you defeat ठीक है? हाँ कोई भी प्रॉब्लम आती है आप या तो आप सीखते हो या फिर आप उससे ऐसा बोलते हैं ना हारते हो या सीखते हो है ना? When he might have won Had he stuck it out, don't give up though the pace seems slow, you may succeed with another blow. ठीक है? अब यहाँ पर क्या बोला है? When he might have won had had he stuck it out इसका मतलब है कि लाइफ में ऐसा होता है कि कभी कभी आपको लगता है कि आप जीतने वाले हो, ठीक है? माइट हैव वोन मतलब अबाउट टू विन आप जीतने ही वाले हो, लेकिन फिर क्या होता है? Had to stuck it out जैसे हमें अभी क्वारंटाइन की सिचुएशन में कोरोना की सिचुएशन में भी हमें ऐसा लग रहा था कि अब सब ठीक हो जाएगा इतने सारे लॉकडाउन हो गए हैं, शायद गर्मी आ जाएगी तो शायद ठीक हो जाएगा, ऐसा टेम्परेचर बढ़ेगा तो ठीक हो जाएगा, ऐसे बहुत सारी पॉसिबिलिटी बन रही थी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, है ना? हमें ऐसा लग रहा था कि इंडिया ने तो हरा दिया है लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो ऐसा बहुत बार होता है कि हमें ऐसा लग रहा है कि हम जीत रहे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है? Don't give up though the pace seem slow और कभी कभी ऐसा लगता है कि don't give up give up मत करो, भले ही पेस आपको स्लो लग रही हो। पेस का मतलब होता है स्पीड, ठीक है? भले ही आपको जो जिस रफ्तार से आप बढ़ रहे हो आगे, वो आपको बहुत स्लो लग रही हो, बहुत धीमी लग रही हो, लेकिन आप रुको मत, गिव अप मत करो। You may succeed with another blow आप सक्सेस आप सक्सीड होंगे, ठीक है? आपको सक्सेस मिलेगी, एक बार और कोशिश करके देखो। अनादर ब्लो का मतलब होता है अनादर अटैम्प्ट एक बार और कोशिश करो, शायद इस कोशिश अगर आप करोगे तो शायद आप इससे सक्सीड हो जाओ। गिव अप मत करो। तो ये स्टैंजा में एक फिगर ऑफ स्पीच कहाँ पर यूज़ हुई है? तो जो सबसे फर्स्ट लाइन है जहाँ पर बोला है लाइफ इज़ स्क्वायर, ठीक है, लाइफ को हमने किससे कंपेयर किया है? क्वेयर बोला है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज है, बहुत ज़्यादा अजीब है, अनएक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पर फिगर ऑफ स्पीच हुई है, यूज़ हुई है, और कौन सी यूज़ हुई है? पर्सोनिफिकेशन, सॉरी मेटाफर यूज़ हुई है, ठीक है। यहाँ पर यूज़ हुआ है आपका मेटाफर यूज़ हुआ है।
तो बेसिकली ये पैराग्राफ आपको क्या बोलने की कोशिश कर रहा है कि लाइफ बहुत अजीब है, बहुत अनएक्सपेक्टेड है। कभी कभी आप कुछ सीखते हो, कभी आप फेल हो जाते हो, हार जाते हो। कभी कभी आपको ऐसा लगने लग जाता है कि आप जीत के बहुत पास हो, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब भी ऐसा हो, जब भी आपको ऐसा लगे कि जिस पेस पे, जिस रफ्तार से आप चल रहे चल रहे हो, वो बहुत धीमी है जब भी आपको ऐसा लगे तब गिव अप मत करो, ठीक है? उस काम को छोड़ करना मत छोड़ दो, गिव अप मत करो, wait for a correct time, ठीक है? एक करेक्ट टाइम का वेट करो, काम करते रहो, करेक्ट टाइम का वेट करो, you may succeed with another blow. बस आपको एक और अटैम्प्ट करना है, को काम करते रहना है, आपको सक्सेस मिलेगी। अब आपका थर्ड स्टैंजा है success is failure turned inside out, कि success is failure turned inside out, ये बहुत ही ब्यूटीफुल लाइन है। Success is failure turned inside out का मतलब ये है कि success is based on failure, कि एक पर्सन अगर सक्सेसफुल है, ठीक है, कोई एक पर्सन आप आपके आँखों के सामने इमेजिन कर लो कि ये मेरे हिसाब से सक्सेसफुल है, ठीक है, तो एक पर्सन अगर सक्सेसफुल है तो उसकी सक्सेस हम कैसे मेजर कर सकते हैं कि उस वो कितनी बार फेल हुआ है, ठीक है, वो जगह पर जब आज वो खड़ा है, वो पर्सन जो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, तो उसको हम उस चीज़ से जज ना करते हुए हम उसे उस चीज़ से जज करें कि वो उसने कितनी बार ट्राई किया होगा, ठीक है, उसने कितनी बार कोशिश करी होगी, कितनी बार वो हारा होगा, उसके बाद उसे सक्सेस मिली है, उसके बाद उस वो उस पोजीशन में पहुंचा है। तो इस लाइन का यही मतलब है कि success is based on failure, ठीक है, कि सक्सेस वो बहुत सारे फेलियर्स को मिलाकर ही एक सक्सेस बनती है। आप सक्सेसफुल कैसे हुए, कब हुए, वो क्या डिटरमाइन करता है कि हाउ मेनी टाइम आप फेल हुए हो, ठीक है। तो इस लाइन में क्या बोला है कि सक्सेस जो है वो फेलियर ही है, ठीक है, कि जितनी बार आप फेल हुए हो उस जगह पर पहुंचने के लिए वही एक सक्सेस है, ठीक है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लाइन है। The silver tint of clouds of doubt. अब क्या बोला है कि जब हम जब हम कुछ भी अचीव करना चाहते हैं तो हम फ्यूचर को लेके हमारे मन में डाउट रहता है, ठीक है, कि हम सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे। तो वैसे ही यहाँ पर बोला है अ सिल्वर टिंट। सिल्वर टिंट का मतलब है कि एक सिल्वर लाइन, ठीक है, अ सिल्वर लाइन जहाँ पर आपको पहुँचना है। Of the clouds of doubt, silver line है, अ क्लाउड्स ऑफ डाउट का मतलब है कि क्लाउड्स ऑफ डाउट मतलब आपको अपने आप पर शक हो रहा है, आप अपने आप से क्वेश्चंस कर रहे हैं कि मैं अचीव कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा। यहाँ पर क्लाउड्स ऑफ डाउट है ना, इस पर अंडरलाइन कर लीजिए। क्लाउड्स ऑफ डाउट, यहाँ पर एक और फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुई है, कौन सी हुई है आप सब बता सकते हैं, पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुआ है। क्लाउड्स ऑफ डाउट, क्लाउड्स क्या, क्या बादल डाउट कर सकता है, शक कर सकता है? बादल नहीं कर सकते हैं, तो ह्यूमन क्वालिटी है। लेकिन यहाँ पर क्लाउड्स के लिए बोली गई है। तो वही पर्सोनिफिकेशन फिगर ऑफ स्पीच यहाँ पर यूज़ हुई है। तो जब हमें डाउट हो रहा है अपने आप के ऊपर, हम ऐसा फील कर रहे हैं कि हमें सक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी, and you never can tell how close you are. Future के बारे में यही चीज़ है कि आप बता नहीं सकते कि आप कितनी पास हैं, ठीक है। आप जो भी अचीव करना चाहते हैं, आप सक्सेस जो भी पाना चाहते हैं, आप उसके कितने पास हैं वो आप कभी भी डिटरमाइन नहीं कर सकते। And you never can tell how close you are. इस लाइन का यही मतलब है कि आप आपके सक्सेस के कितने करीब हैं वो आप पता नहीं लगा सकते, है ना, क्योंकि हम फ्यूचर के बारे में नहीं पता लगा सकते, तो हम कितनी पास हैं उसके वो पता बिल्कुल भी नहीं लगा सकते। इसलिए हमें काम करते रहना चाहिए। हो सकता है हम बहुत पास हों। It may be near when it seem so far. अब नेक्स्ट लाइन में आपको यही लिखा लिखा है कि हो सकता है हमें ऐसा लग रहा हो कि हम जो भी चीज़ पाना चाह रहे हैं, जो भी चीज़ अचीव करना चाह रहे हैं वो बहुत दूर है, ठीक है, हमें बहुत काम करना पड़ेगा, उसके लिए बहुत कठिन है, बहुत काम करना पड़ेगा, लेकिन हो सकता है कि वो आपके बहुत पास हो, ठीक है, आप पहुँचने ही वाले हो उस, उस तरफ। तो इस लाइन का यही मतलब है कि जो भी चीज़ आप अचीव करना चाह रहे हो, आपको ऐसा लग रहा हो कि वो बहुत दूर है, लेकिन हो सकता है कि वो बहुत पास हो, ठीक है। So stick to the fight when you hardest hit. तो इसीलिए आपको फाइट में बन, बने रहना चाहिए, ठीक है, आपको वर्क करते रहना चाहिए। इसका मतलब है फाइट में बने रहने का मतलब क्या है कि आपको वर्क करते रहना चाहिए। स्टिक टू द फाइट मतलब आपको वर्क करते रहना चाहिए। When you are hardest hit, इसका मतलब है जब आप बहुत ट्रबल में हो, आप बहुत परेशानी में हो, लेकिन फिर भी आपको वर्क करते रहना चाहिए। It is when things seem worse that you must not quit. अब लास्ट लाइन में आपको क्या बोला है कि जब आपको ऐसा लगे, जब थिंग्स बहुत वर्स लग रही हो, ठीक है, आपको लगे कि सब चीज़ बिगड़ चुका है, कुछ भी सही नहीं हो रहा है, आपको ऐसा लगे अपने आप पे डाउट हो कि मुझसे नहीं हो पाएगा, शायद मैं इसके लिए नहीं बना हूँ, अगर आपके मन में ऐसे क्वेश्चंस आने लगे, then you must not quit. आपको क्विट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जो सक्सेस है वो आपके बहुत पास हो। तो इस स्टेंजा में बेसिकली आपको यही बोला है कि जो सक्सेस है वो क्या है, कितनी बार आप हारे हैं, ठीक है, कितने टाइम आपको फेलियर मिला है, वही है आपकी सक्सेस। जितने टाइम आप हारोगे उसके बाद आपको फिर सक्सेस मिलेगी। तो तो जब भी आपको डाउट हो, क्योंकि आप बता नहीं सकते आप आप कितने पास है आपकी चीज़ के, जो भी आपको अचीव करना है वो आप उसके कितने पास है आप बता नहीं सकते। हो सकता है आप बहुत पास हो, ठीक है, हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हो कि आप बहुत दूर हो, लेकिन हो सकता है आप बहुत पास हो आपकी कुछ भी जो भी आपको अचीव करना है उसके। तो इसीलिए हमें स्टिक टू द वर्क, हमें uh, हमारा काम करते रहना चाहिए, हमें काम रहना चाहिए, stay calm, do your work, हमें अपना काम करना चाहिए और ट्रबलसम टाइम में भी हमें हमारा बेस्ट शॉट देना चाहिए।
हमें जब भी ऐसा लगे कि थिंग्स बहुत वर्स्ट होती जा रही है, बेकार होती जा रही है, कि हमसे नहीं हो पाएगा या हम शायद इसके लिए नहीं हैं, अगर ऐसा कभी भी फील हो तो हमें कभी भी क्विट नहीं करना चाहिए। तो यही ये पोएम सिखाना चाह रही है, पूरी पढ़ ली है हमने ये पोएम। डोंट रन, इसका पूरा, इसको पूरी पोएम को अगर हम एक ही लाइन में समराइज़ करना चाहें तो क्या है इसका मतलब कि don't run away but face difficulties with courage, कि आप अपनी प्रॉब्लम से भागो मत, ठीक है। आप जो भी अचीव करना चाहते हो उसमें प्रॉब्लम्स तो आएंगी, ठीक है, सभी को आती है, तो हमें उससे भागना नहीं चाहिए, ठीक है। हमें उसको पूरे हिम्मत के साथ, करेज के साथ उसको फेस करना चाहिए और क्विट तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो फिर हमें सक्सेस मिलती है, हमें जो भी चाहिए वो रिज़ल्ट हमें मिलता है। और बात रही फिगर ऑफ स्पीच की, तो कितनी बार यूज़ हुआ है फिगर ऑफ स्पीच, तो आपके फर्स्ट पैराग्राफ में सेकेंड लाइन में मेटाफर यूज़ हुआ है, थर्ड लाइन में पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुआ है, फिर सेकंड स्टेंजा में फर्स्ट लाइन में आपका यूज़ हुआ है मेटाफर, और फिर आपकी लास्ट स्टेंजा में सेकेंड लाइन में यूज़ हुआ है पर्सोनिफिकेशन। आई होप आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आई हो, आपने कुछ लाइफ लेसन सीखा हो इससे। अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो please like the video, subscribe to the channel. Thank you so much for watching this video. Have a nice day.